हमारा आज का टॉपिक है एक्सक्रीशन इन एनिमल्स, कि एनिमल्स जो हैं उनके अंदर एक्सक्रीशन कैसे होती है। लेकिन एक्सक्रीशन को डिस्कस करने से पहले हम ये देखेंगे कि एनिमल्स के अंदर कौन से एनवायरनमेंट के अंदर कौन-कौन से एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स जो हैं वो पाए जाते हैं। तो सबसे पहले अगर तो एनिमल जो है वो हाइपोऑस्मोटिक एनवायरनमेंट में रह रहा है, यानी कि उसका जो एनवायरनमेंट है वो हाइपोटोनिक है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि हाइपोटोनिक एनवायरनमेंट एक ऐसा एनवायरनमेंट होता है जिसमें कि सॉल्यूट्स जो होते हैं, सॉल्ट्स जो होते हैं, उनकी कमी होती है, जबकि वाटर जो है वो एक्सेस में पाया जाता है। और अब हम इस लेवल पे ये भी जानते हैं कि वो चीज़ जो ज़्यादा अमाउंट के अंदर एनवायरनमेंट में मौजूद होती है वही उस ऑर्गेनिज्म का नॉर्मली एक्सक्रीटरी मटेरियल होती है। तो हाइपोऑस्मोटिक एनवायरनमेंट एक ऐसा एनवायरनमेंट है जिसमें वाटर जो है वो एक्सेस में अवेलेबल है, तो जो एक्सक्रीटरी मटेरियल है वो भी क्या होगा, वाटर होगा, जबकि उसके अंदर जो सॉल्ट्स मौजूद हैं, जो सॉल्यूट्स मौजूद हैं, उनको बॉडी अपने पास रख के कंजर्व कर लेगी क्योंकि एनवायरनमेंट में उनकी कमी है। इसी तरह से हमारे पास जो सेकेंड टाइप आ जाती है वो है hyper osmotic environment. Hyper osmotic environment ऐसा एनवायरनमेंट होता है जिसमें कि जो सॉल्यूट्स हैं उनकी एक्सेस होती है, जबकि ऑर्गेनिज्म को पानी की कमी का सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पे क्योंकि सॉल्ट्स जो हैं वो एक्सेस में पाए जाते हैं, इसीलिए इनका जो एक्सक्रीटरी मटेरियल होगा वो क्या होगा, सॉल्ट्स होंगे। तो हाइपोऑस्मोटिक एनवायरनमेंट में वाटर को as a excretory material consider किया जाता है, जबकि हाइपरऑस्मोटिक एनवायरनमेंट में जो सॉल्ट्स होते हैं उनको एक्सक्रीटरी मटेरियल कंसिडर किया जाता है। प्राइमरीली जो मेटाबॉलिज्म होती है अमाइनो एसिड की, अब अमाइनो एसिड कहाँ से आ गए हैं? हमारी बॉडी के अंदर जो प्रोटीन मौजूद है उसकी बात हो रही है, वो अमाइनो एसिड से मिलके बनती है। जब उसकी कैटाबॉलिज्म होती है, उसकी ब्रेकडाउन होती है, कैटाबॉलिज्म किसे कहा जाता है? ब्रेकडाउन को कहा जाता है। मेटाबॉलिज्म बेसिकली दो रिएक्शंस का नाम होता है, जिसमें कैटाबॉलिक रिएक्शंस भी आ जाते हैं और एनाबॉलिक रिएक्शंस भी आ जाते हैं। कैटाबॉलिज्म, कैटाबॉलिक रिएक्शंस जो हैं ये ऐसे रिएक्शंस होते हैं जिनमें बड़ी चीज़ों को छोटी चीज़ों में तोड़ा जाता है। तो प्राइमरीली जो अमाइनो एसिड्स होते हैं जब उनकी कैटाबॉलिज्म होती है तो वहाँ से क्या निकलता है, अमाइनो ग्रुप उनके पास मौजूद होता है। तो जो अमाइनो ग्रुप होगा इसको रिलीज़ कर दिया जाता है।
उसको ट्रांसफ़र भी किया जा सकता है किसी और मॉलिक्यूल में, ताकि उसको दोबारा से या तो रीयूज़ किया जा सके, और अगर उसकी एक्सेस मौजूद है या उसको दोबारा से रीयूज़ नहीं किया जा सकता तो उसको क्या कर दिया जाता है, रिमूव करवा दिया जाता है। तो हम यहाँ से इसको दोबारा देख लेते हैं कि प्राइमरली जो कैटाबॉलिज्म होती है अमाइनो एसिड्स की, और अमाइनो एसिड्स में से ख़ास तौर पे किसकी, अमाइनो ग्रुप्स की, उनको रिलीज़ किया जाता है और ट्रांसफ़र कर दिया जाता है दूसरे मॉलिक्यूल्स को, ताकि उसको या तो वो इस्तेमाल कर सकें, रीयूज़ कर सकें, या फिर उसको क्या किया जा सके, रिमूव करवा दिया जाए। अमाइनो ग्रुप्स जो होते हैं, ऐसे अमाइनो ग्रुप्स जिनको हम रीयूज़ नहीं कर सकते हैं, तो उनको क्या किया जाता है, उनको एसेंशियली डिसॉल्व किया जाता है वाटर के अंदर और उसके बाद उसको क्या कर दिया जाता है, एक्सक्रीट कर दिया जाता है। तो amino group not use for recycling of amino acid, जिनको रिसाइकलिंग के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है अमाइनो एसिड की, is essentially dissolved in water and excreted. उनको क्या किया जाता है, पानी के अंदर डिसॉल्व करवा के बॉडी से एक्सक्रीट आउट कर दिया जाता है। हमें नुकसानात क्या होते हैं नाइट्रोजनस वेस्ट के? अगर हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है वो अच्छे तरीके से काम ना कर रहा हो या फेल हो जाए, तो हमारे अंदर ये जो नाइट्रोजनस वेस्ट होते हैं ये बॉडी के अंदर ज़्यादा होने शुरू हो जाएंगे। और जब भी नाइट्रोजनस वेस्ट जो हैं वो ज़्यादा होंगे, उनकी वजह से क्या होगा, उनकी वजह से सबसे पहले तो कन्वल्जन्स होंगी। कन्वल्जन्स किसे कहते हैं? जिसको हम दौरे पड़ना कहते हैं, उसको कन्वल्जन कहा जाता है। अगर इसको कन्वल्जन्स की स्टेज पे भी कंट्रोल नहीं किया जा सकेगा तो पेशेंट जो होगा वो कोमा में चला जाएगा। कोमा एक ऐसी स्टेट होती है जिसके अंदर बॉडी जो है वो एक किस्म की पैरालाइज हो जाती है और बॉडी की किसी किस्म की कोई मूवमेंट नहीं हो सकती है और सेंसेस जो हैं वो काम नहीं कर रही होती हैं। और कोमा के दौरान भी अगर इसको ट्रीट ना किया जा सके तो अल्टीमेटली क्या हो जाता है, डेथ हो जाती है। तो ये किसकी एकमुलेशन की वजह से हो रहा है? ये सारा कुछ हो रहा है नाइट्रोजनस वेस्ट की एकमुलेशन की वजह से। नाइट्रोजनस वेस्ट क्या होते हैं? वो तमाम वेस्ट जो कि प्रोटीन की ब्रेकडाउन के अंदर बनाए गए हैं। जैसा कि हमने देखा कि प्रोटीन किससे मिलकर बनी होती है, अमाइनो एसिड से, और अमाइनो ग्रुप है, और अमाइनो ग्रुप के पास क्या मौजूद होता है, नाइट्रोजन मौजूद होती है। और इसी अमाइनो ग्रुप की वजह से जो वेस्ट मटेरियल्स बन रहे होते हैं वो कौन से होते हैं, उनको हम नाइट्रोजनस वेस्ट का नाम देते हैं। और जब भी जो है वो नाइट्रोजनस वेस्ट बॉडी में इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर क्या होता है, कन्वल्जन्स होती हैं, कोमा होता है और इवेंचुअली फिर डेथ हो जाती है। एनिमल्स की बॉडी में जो एक्सेस नाइट्रोजन होती है उसको किस फॉर्म में एक्सक्रीट किया जाता है, तो हमारे पास तीन बेसिक फॉर्म्स होती हैं। सबसे पहली जो फॉर्म है वो है ammonia, जो सेकंड फॉर्म है वो urea है, और जो थर्ड बेसिक फॉर्म है वो क्या है, uric acid है। तो जितना भी एक्सेस नाइट्रोजन होता है बॉडी में उसके रिमूवल के लिए उसको किस चीज़ में कन्वर्ट किया जाता है, उसको ammonia में कन्वर्ट किया जाता है, urea में कन्वर्ट किया जाता है, या फिर uric acid में कन्वर्ट किया जाता है। ये चीज़ डिपेंड करती है कि ऑर्गेनिज्म का एनवायरनमेंट कैसा है।
तो ये तीन जो हैं ये बेसिक वेस्ट मटेरियल्स हैं। वेस्ट मटेरियल्स वैसे और भी टाइप्स के मौजूद होते हैं, लेकिन प्रिंसिपली इन तीन फॉर्म्स में उनको रिलीज़ किया जाता है। लोअर क्वांटिटीज़ जो होती हैं नाइट्रोजन की, उनको एक्सक्रीट किया जाता है दूसरे कंपाउंड्स की फॉर्म में, जिनमें कौन-कौन से आ जाते हैं हमारे पास, क्रिएटिनिन आ जाती है, क्रिएटिन आ जाती है और ट्राइमिथाइलअमाइन ऑक्साइड आ जाती है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो बेसिकली नाइट्रोजन होती है उसको किस फॉर्म में रिलीज़ किया जाता है, ammonia, urea और uric acid की फॉर्म में। लेकिन बहुत कम नाइट्रोजन ऐसी भी होती है जिसको दूसरे कंपोनेंट्स की फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद रिलीज़ किया जाता है, जैसा कि हमारे पास क्रिएटिनिन आ जाता है, क्रिएटिन है और ट्राइमिथाइलअमाइन ऑक्साइड है। प्यूरिन्स एंड पायरिमिडीन्स, हमारा जो न्यूक्लिक एसिड होता है यानी कि हमारा डीएनए और आरएनए जो होता है ये प्यूरिन्स और पायरिमिडीन्स से मिलके बना होता है। इनकी एक्सक्रीशन जो है वो कैसे होती है, तो प्यूरिन्स और पायरिमिडीन बेसिस जो होती हैं ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर nitrogenous waste जो होते हैं इनको प्रोड्यूस कर रही होती हैं और ये कौन सी फॉर्म में करती हैं, hypoxanthine, xanthine, uric acid, allantoin और ammonia. तो जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं वो इन फॉर्म्स के अंदर वेस्ट मटेरियल को एक्सक्रीट करवाते हैं। नेचर ऑफ excretory प्रोडक्ट, जो हमारी एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स होती हैं उनकी नेचर क्या होती है, ये बेसिकली डिपेंड करता है कि उनका एनवायरनमेंट कैसा है। जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया है कि हमारे पास तीन बेसिक फॉर्म्स होती हैं, एक हमारे पास ammonia है, दूसरी हमारे पास urea है और तीसरी कौन सी है, uric acid. तो सबसे पहले हम ammonia के बारे में डिस्कस करते हैं कि ammonia की एक्सक्रीशन जो है वो कैसे होती है। ammonia का जो एक ग्राम होता है, इस एक ग्राम को एक्सक्रीट करवाने के लिए हमें कितना वाटर रिक्वायर्ड है, 500 ml वाटर जो है वो रिक्वायर्ड होता है, यानी कि हाफ लीटर वाटर हमें चाहिए वन ग्राम ऑफ ammonia को बॉडी से रिमूव करवाने के लिए। अब इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि ammonia जो है वो हाईली टॉक्सिक होता है और इसकी टॉक्सिसिटी की वजह से इसको ज़्यादा पानी के अंदर डिसॉल्व करवा के डाइल्यूट फॉर्म में रिलीज़ करवाया जाता है ताकि इसके जो टॉक्सिक इफ़ेक्ट्स हैं उनसे बॉडी को बचाया जा सके। तो ये कैसे ऑर्गेनिजम्स होंगे जो कि ammonia की फॉर्म में अपने वेस्ट मटेरियल्स को एक्सक्रीट कर सकेंगे? ऑब्वियसली ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स होंगे जिनको वाटर जो है वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर अवेलेबल होता है। तो ये कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं? ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि हाइपोटोनिक एनवायरनमेंट में रहते हैं और फ्रेश वाटर एनिमल्स को ये एनवायरनमेंट अवेलेबल होता है जो कि हाइपोटोनिक एनवायरनमेंट में रहते हैं। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो फ्रेश वाटर में रहते हैं यानी कि हाइपोटोनिक एनवायरनमेंट में रहते हैं, वो ammonia के फॉर्म में अपने वेस्ट मटेरियल को रिलीज़ करवाते हैं। वो इसलिए क्योंकि उनके पास पानी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अवेलेबल होता है और हमें पता है कि ammonia का जो एक ग्राम है उसकी एक्सक्रीशन के लिए कितना वाटर चाहिए, 500 ml जो वाटर है वो रिक्वायर्ड है।
ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो ammonia के फॉर्म में अपने वेस्ट मटेरियल को रिलीज़ करते हैं, इनको हम ammoneotelic कहते हैं। इनको क्या कहा जाता है? ammoneotelic का नाम दिया जाता है। सेकंड हमारे पास urea आ जाता है। urea के एक ग्राम को एक्सक्रीट करवाने के लिए जो वाटर रिक्वायर्ड है वो कितना है? 50 एम एल, यानी कि फ्रेश वाटर ऑर्गेनिजम्स के मुकाबले में इन ऑर्गेनिजम्स को कम पानी चाहिए होता है। इसकी वजह यह है कि urea कम टॉक्सिक है किसके मुकाबले में? ammonia के मुकाबले में। तो ये कैसे एनवायरनमेंट वाले ऑर्गेनिजम्स urea के फॉर्म में वेस्ट मटेरियल्स को एक्सक्रीट करते होंगे? ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनको पानी की जो सप्लाई है, वाटर की सप्लाई जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, यानी कि जब रिस्ट्रिक्टेड वाटर सप्लाई होती है तो उसमें क्या किया जाता है, उसमें ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो ज़्यादा वाटर को इस्तेमाल करते हुए अपनी एक्सक्रीशन नहीं करवा सकते। ऐसा इसलिए है क्योंकि उनके पास वाटर जो है उसकी अवेलेबिलिटी कम होती है। तो ये ऑर्गेनिजम्स जो हैं ये कैसे एनवायरनमेंट में रहते हैं? ये ऐसे एनवायरनमेंट में रहते हैं जो नॉर्मली कौन से होते हैं? टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में होते हैं, जहाँ पे जो वाटर की सप्लाई है वो क्या होती है? रिस्ट्रिक्टेड होती है। ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो urea के फॉर्म में अपने वेस्ट मटेरियल्स को रिमूव करवाते हैं, इनको हम क्या कहते हैं? इनको ureotelic का नाम दिया जाता है। तो अगर हम इसको एक दफ़ा दोबारा देखें कि टेरेस्ट्रियल एनिमल्स जो हैं, ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनको वाटर की रिस्ट्रिक्टेड सप्लाई का सामना होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा वाटर अवेलेबल नहीं होता, तो वो वेस्ट मटेरियल कौन सा बनाते हैं? वो वेस्ट मटेरियल बनाते हैं urea. Urea कैसे बनाया जाता है? urea एक साइकिल के रिजल्ट में बनता है, जिस जो कि ammonia से, हम बेसिकली ammonia को ही कन्वर्ट करते हैं लेस टॉक्सिक फॉर्म में, जिसको क्या कहा जाता है? urea कहा जाता है। और ये कैसे होता है? एक प्रोसेस के ज़रिए से होता है जिसको हम urea साइकिल का नाम देते हैं। टेरेस्ट्रियल एनिमल्स के पास ये क्वालिटी होती है कि उनकी बॉडी के अंदर जो ammonia बनता है वो उसको urea साइकिल के ज़रिए से किस चीज़ में कन्वर्ट कर देते हैं? urea में कन्वर्ट कर देते हैं, जो कि एक लेस टॉक्सिक फॉर्म है, और इसको रिमूवल के लिए जो वाटर रिक्वायर्ड होता है वो भी कम रिक्वायर्ड होता है। तो आसानी के साथ अपने एनवायरनमेंट में एडजस्ट करते हुए टेरेस्ट्रियल एनिमल्स urea के फॉर्म में एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को रिलीज़ करवाते हैं, इसलिए इनके लिए जो टर्म इस्तेमाल की जाती है वो है ureotelic. थर्ड हमारे पास जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है वो uric acid है, और uric acid जो होता है अगर हम इसको देखें कैसे रिलीज़ करवाया जाता है, तो वन ग्राम uric acid को रिलीज़ करवाने के लिए हमें सिर्फ वन एम एल वाटर जो है वो रिक्वायर्ड होता है। ये पानी की बहुत ही कम अमाउंट है। तो ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स होंगे जिनको पानी जो है उसकी एक्यूट शॉर्टेज का सामना करना पड़ता है। ऐसे ऑर्गेनिज्म जो एक्यूट शॉर्टेज ऑफ वाटर वाले एनवायरनमेंट में रहते हैं वो किस फॉर्म में अपने वेस्ट मटेरियल्स को रिमूव करेंगे? uric acid की फॉर्म में। ये कौन से ऑर्गेनिजम्स, <clears throat> ये कौन से एनवायरनमेंट्स हो सकते हैं? ये ऐसे एनवायरनमेंट होते हैं जो दो ऑर्गेनिजम्स को अवेलेबल हैं, या तो बर्ड्स को या फिर जो कुछ रेप्टाइल्स होते हैं इनको। तो बर्ड्स और रेप्टाइल्स जो होते हैं इनको एक्यूट शॉर्टेज का सामना करना पड़ता है, इनको पानी की बहुत ज़्यादा कमी होती है। और बर्ड्स की अगर हम ख़ास तौर पे बात करें तो बर्ड्स अपनी बॉडी के अंदर ज़्यादा वाटर को कंजर्व नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने क्या करना होता है, बर्ड्स ने फ्लाई करना होता है और फ्लाई करने के लिए उनको अपनी बॉडी का वेट कम रखना होता है, जिसकी वजह से वो अपनी बॉडी के अंदर पानी कम रखते हैं। अब उस कम पानी की वजह से उनको ऐसा मटेरियल रिक्वायर्ड है जिसको वो कम पानी को इस्तेमाल करते हुए बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करवा सकें। और ऐसा मटेरियल हमारे पास कौन सा है? uric acid, जिसके एक ग्राम को रिलीज़ करवाने के लिए सिर्फ हमें कितना वाटर चाहिए? वन एम एल चाहिए। ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो अपने वेस्ट मटेरियल्स को uric acid की फॉर्म में रिलीज़ करते हैं, इनको क्या कहा जाता है? इनको ureotelic कहा जाता है। ये जो तीन हमारे पास बेसिक एक्सक्रीटरी, ये जो तीन हमारे पास प्रिंसिपल excretory प्रोडक्ट्स हैं, इनके स्ट्रक्चर्स का भी हमें पता होना चाहिए, जैसा कि हमारे पास ammonia है, urea है और uric acid है। इनके स्ट्रक्चर्स के बारे में भी हमें इंफॉर्मेशन होनी चाहिए और ये हमें आने चाहिए।